असलाम आलाइकम एव्रीवान वेल्कम बाक टो फॉन अन्हापिनेस और आज हम बना रहे कीमे के समूसे समूसे बनाने के लिए हम पहले कीमा तियार कर लेंगे जिसके फिलिए हमारे पास है 1 kg मीट 3-4 मीडियम साइस की प्यास 1 हैंडफुल जिंजर 1 हैंडफुल लहसन 1 हैंडफुल धन्या 1 हैंडफुल पुधीना और 12 हरी मिर्चिया आप एक बात याद रखेंगे जब आप एक किलो के कॉंटिटी में कुछ बना रहे हैं तो लहसन और अद्रक 1 हैंडफुल ही डाला जाता है हमने इससे हरे मसाले के साथ पीस लिया है अब हम इससे सूखे मसाले के साथ पीसेंगे जिसके लिए हम लेंगे दो चमच नमग आदा चमच हल्दी एक चमच लाल मेंचिका पॉडर स्वारी दो चमच लाल मेंचिका पॉडर एक चमच गरम मसाला एक चमच धनिया पॉडर हमने इससे दो बार पीसा है तब ही ऐसा हुआ है हम इससे डायरेक्ट कडाही में निकाल लेंगे और दो चमच तेल के साथ पका लेंगे केमा पगने तक हमने निकार पॉडर मैदे को नमक के साथ और थोड़े से तेल के साथ सखत बून लिया है। अब इसकी शीट्स बनाना स्टार्ट करते हैं। अब इसकी शीट्स बनाना स्टार्ट करते हैं। अब इसकी शार्ट करते हैं। अब इसकी शीट्स बनाना स्टार्ट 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 करते हैं। झाल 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 समोचे की फिलिंग्स करते हैं हमने यह रोटी बेल लिए अब हम दिखाएवा दरीक से खोलेंगे और जैसे बताया जा रहा है वैसे इसको रोल करके कट करेंगे चलिए अब इन पट्टियों में हम इसकी फिलिंग्स भरते हैं यहां पर हम इसको चिक्की लगा के बन कर देंगे चिक्की हमने थोड़े से आटे में पानी मिला के किये फुष्की के आटे में अब हम तेल गरम करके समोशो को फ्राइग करेंगे हमारी कीमे के समोशो तैयार है चलिए इसे साफ करते है इसंदो प्राइब के विलित वरते है झाते है एब है झाते है